Hello friends, welcome to mathiseasy. Friends, क्या आप जानते हैं किसी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई क्यों होता है? कभी आपने सोचा है इसके बारे में? अगर नहीं जानते हैं तो चलिए आज की वीडियो में हम सीखेंगे समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो चलिए सीखते हैं। अगर देखिए यहाँ पे हमने लिखा हुआ है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। अगर एक बटे दो को हटा, हटाते हैं यहाँ से तो क्या होता है, आधार गुणे ऊंचाई, यानी कि ये आधार गुणे ऊंचाई। तो ये किसका क्षेत्रफल होता है, ये आयत का क्षेत्रफल होता है। ठीक है, आइए जैसे हमने ये समकोण त्रिभुज दिया हुआ है, आइए इसको थोड़ा सा ऐसे दूसरे शेप में दिखा देते हैं, कलर कर लेते हैं। अगर हम ये बीसी जो साइड है, इसकी भुजा जो दिया हुआ है समकोण त्रिभुज का, इसी के पैरेलल ए से हम कोई दूसरी भुजा यहाँ पे खींचते हैं, ठीक है, और यहाँ पे हम एक बिंदु डी दे देते हैं। अब देखिए ये क्या बन गया, एक आयत बन गया, आयत बन गया। और आप जानते हैं किसी भी आयत में जो विकर्ण होता है वो आयत को दो बराबर भागों में बांटता है। अगर हम बी को डी से मिलाएं तब भी ये आधा, मतलब आधा इधर का आधा इधर का दो भागों में बांटेगा। ठीक है, तो अब आप जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आइए आयत का क्षेत्रफल लिखते हैं। तो आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है ये लंबाई और गुणे चौड़ाई, यानी जो ये आयत बन रहा है इसकी लंबाई ये हो गई बीसी या एडी हो गई, और चौड़ाई क्या हो गई इसकी सीडी या एबी। ठीक है, ये हो गई। अब अगर हम इसको अगर समकोण त्रिभुज लेते हैं तो समकोण त्रिभुज में ये वाली जो भुजा की लंबाई दिया हुआ है बीसी, ये क्या है, त्रिभुज में हम इसे आधार कहते हैं, और जो इसकी चौड़ाई है आयत की एबी या सीडी, ये क्या कहते हैं, इसको हम त्रिभुज में ऊंचाई कहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। अगर हम इसका आधा कर दें, ये जो हमने आयत का क्षेत्रफल निकाला, ठीक है, तो इसका अगर हम आधा करते हैं तो हमें समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल मिलेगा। अब यहाँ पे हम लिखेंगे कि समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, एक बटे दो गुणे आयत का क्षेत्रफल। तो आयत का क्षेत्रफल क्या दिया हुआ है यहाँ पे, एक बटे दो गुणे आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, ये लंबाई बीसी, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे बीसी और गुणे, और चौड़ाई क्या दिया हुआ है ए बी, ठीक है, अब देखिए, अब BC क्या है यहाँ पे, अगर हम इसको हम ए बी सी समकोण त्रिभुज है तो इसमें BC की वैल्यू क्या दिया हुआ है, BC का वैल्यू दिया हुआ है। BC को हम क्या कहते हैं, आधार कहते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक बटे दो गुणे आधार, आधार हो गया। और जो ए बी है, ए बी जो दिया हुआ है ये क्या है, अगर समकोण त्रिभुज है तो ए बी को हम ऊंचाई कहते हैं, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे ऊंचाई। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने कितने आसान तरीके से बताया आपको कि किसी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई कैसे आता है। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी और ये समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको कभी भूलेगा नहीं। तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई और वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं दोस्तों को अपने, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।